हित वचन नहीं तूने माना, मैत्री का मूल्य न पहचाना, तो ले मैं भी अब जाता हूँ, अंतिम संकल्प सुनाता हूँ। याचना नहीं अब रण होगा, जीवन जय या कि मरण होगा, आखिर तू भूषाई होगा, हिंसा का परदाई होगा। नमस्कार, मैं doctor Kumar Ganesh city live dialogue में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज के इस क्रम में हम जिस विषय पर बातचीत करने जा रहे हैं, जिस विषय पर चर्चा करने जा रहे हैं, ये विषय न सिर्फ हम हिंदुस्तानियों के दिमाग को मथता है बल्कि दिल को भी मथता है। और ये जो बात है ये सिर्फ भावना के जगत तक फैली हुई बात नहीं है, ये बात संपूर्ण राष्ट्रीय परिवेश की बात है, संपूर्ण सामाजिक परिवेश की बात है। और एक हिंदुस्तानी के नाते हमें ये देखना और सोचना पड़ रहा है विगत इकहत्तर वर्षों से कि एक जो कीड़ा सा है कहीं न कहीं राष्ट्रीय परिवेश में जो अंदर ही अंदर साल रहा है, और वो राष्ट्रीय परिवेश में सालने का उसका अस्तित्व है वो कहाँ से पैदा हुआ? वो पैदा हुआ सीमा पार से। पाकिस्तान नामक एक राष्ट्र जो हमसे टूट कर बना, उसकी पैदाइश के वक्त से लगातार ऐसा चलता आ रहा है। आज हम जो यहाँ बात करने इकट्ठा हुए हैं, इसका विषय ये है कि भारत पाक संबंध, ये जो कल आधी रात के बाद में और आज सुबह जो एक एरो सर्जिकल स्ट्राइक हुई है, इसके विशेष संदर्भ में, क्योंकि कुछ हुआ उसकी प्रतिक्रिया की गई, उसके बाद में फिर कुछ हुआ, फिर प्रतिक्रिया की गई, इस तरीके से तो एक लंबा सिलसिला चलता आ रहा है। लेकिन इसका अंजाम क्या हो, आखिरकार इसका वो रूप क्या हो कि जिसके बाद में ये समस्या खत्म ही हो जाए। तो मित्रों, आज के इस डायलॉग में मेरे साथ दो खास मेहमान मौजूद हैं, दो विशिष्ट विभूतियां मौजूद हैं। मैं उनसे आपका तारुफ, आपका परिचय करवाते हुए फिर इस विषय को आगे बढ़ाऊंगा। मेरे बाईं ओर वरिष्ठ पत्रकार डॉक्टर क्षिप्रा माथुर मौजूद हैं। क्षिप्रा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी, शुक्रिया गणेश जी।
और मेरे दाईं ओर हैं राजनीतिक विचारक, सामाजिक विचारक और चिंतक, और जिनकी पाकिस्तान से विस्थापित हिंदू जो हिंदुस्तान में आए हैं, इनके मामले में, उनके पुनर्वास के मामले में, उनकी कानूनी सामाजिक लड़ाई लड़ने के मामले में बड़ी गहरी भूमिका है, ऐसे श्री जय आहूजा। स्वागत है जय जी आपका आज के इस डायलॉग में।
नमस्कार और धन्यवाद बहुत बहुत आपका।
क्षिप्रा जी, अगर ये बात देखी जाए एक पत्रकारिता जगत के दृष्टिकोण से, एक जर्नलिस्ट के दृष्टिकोण से कि हिंदुस्तान का अभी जो माहौल है, जो कि हमारे शहीदों की, जवानों की शहादत की जो है उसकी बात है, कुर्बानी की बात है उनकी देश के लिए, यहाँ से जो माहौल पैदा हुआ, एक तर्क ये दिया जाता है कि अगर इस वक्त कोई बड़ी और निर्णायक फैसलानुकूल कार्रवाई नहीं की गई पाकिस्तान के खिलाफ में सीधे तौर पर, तो वो हिंदुस्तान की अवाम का जो जोश है, जो एक जज्बा है, कहीं ये कुंठित होकर न रह जाए। तो बतौर एक पत्रकार, चूंकि आप भारत और अमेरिका का जो पत्रकारिता जगत है तो उससे भी बहुत गहरे से जुड़ी और वहाँ भी विशेष परामर्शदाता की भूमिका में है, और अमेरिका का रोल कम से कम पाकिस्तान के मामले में नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, क्योंकि ये कहा जाता है कि तीन ए पर पाकिस्तान पलता है, उसमें पहला ए अमेरिका है, अल्लाह और आर्मी है। तो आपका क्या ख्याल है?
जी, आ, आपने बिल्कुल सही कहा कि जो अभी माहौल पूरे देश में और दुनिया में बना हुआ है, तो उम्मीद की जा रही थी कि भारत जो है वो बहुत कैटेगोरिकल एक स्टेप जो है वो अभी लेना बनता है, क्योंकि एक बहुत बड़ा आ, मतलब भावनात्मक रूप से अगर हम कहें कि जो माहौल बना था पूरे देश में, और ये माहौल बना था कि अभी नहीं तो फिर कभी नहीं। और जो कश्मीर के हालात हैं उनको लेकर आप देखिए कि पूरे विश्व में जिस तरह की प्रतिक्रिया हुई है इमीडिएटली आफ्टर पुलवामा अटैक, जो 40 हमारे जवान जो शहीद हुए, उसके बाद में अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन ने बहुत क्लियरली सेम डे 14 फरवरी की रात को ही उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी किया और पाकिस्तान को कंडेम किया, टेररिज्म को कंडेम किया बहुत सीधे सीधे शब्दों में। उसके बाद मुझे लगता है कि डिप्लोमेटिक जीत एक मायने में अगर भारत की कही जाए तो उन्होंने यूनाइटेड यूएन का जो सिक्योरिटी काउंसिल था उसमें भी जो फ्रांस के द्वारा जो और जो देश है उसमें जो परमानेंट जिनकी सीट है, उन्होंने उस मोशन को मूव किया कि टेररिज्म जो है वो बहुत खतरनाक है और भारत के संदर्भ में अभी जो ये माहौल बन रहा है उसमें अगर अभी स्टेप। और एक और चीज़ आपने कही कि भारतीय मतलब सरकार के लिए, भारत की सरकार के लिए, क्योंकि उन्होंने अपने मैनिफेस्टो में बहुत क्लियरली आर्टिकल 370 की भी बात कही है, उसको विड्रॉ करने की भी बात कही है, तो देश इंतज़ार अभी भी ये कर रहा है कि आपने भले ही एक स्टेप अभी उठाया है, लेकिन अभी भी कोई बड़ा स्टेप जो है वो उठाने की उम्मीद अभी भी भारत सरकार से की जाती है।
यानी क्षिप्रा जी, आपका ये कहना है कि जो तीन ए पर पाकिस्तान टिका उसमें से अमेरिका को हम हटा दें, वो तो निकल चुका उसमें से, अब उसका कोई कुछ नहीं उसके साथ।
देखिए, अमेरिका का जो स्टैंड अभी जो समझ में आया, मुझे लग रहा है कि आ, सपोर्ट जो है वो बहुत बड़े मायने में भारत को मिल रहा है और इंटरनेशनल फोरम पे, क्योंकि अमेरिका का अगर से है, क्योंकि अगर हम उनका स्टेटमेंट पढ़ते हैं, आपने भी पढ़ा होगा उनका स्टेटमेंट जिस दिन जारी हुआ, तो बहुत क्लियरली पाकिस्तान का मेंशन है, टेररिज्म का मेंशन है, वायलेंस का मेंशन है, और क्रॉस बॉर्डर जिस तरह से भारत की स्थिति कश्मीर में हुई है उसका बहुत क्लियर मेंशन है। जबकि यही अगर स्थिति हम भारत में देखें कि जब ऑल पार्लियामेंट्री मीटिंग होती है भारत में तो उसके स्टेटमेंट में बहुत हल्के से जिक्र होता है और वो भी क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म का पाकिस्तान का नाम भी नहीं लिया जाता।
यानी हम इनके यहाँ से एक निष्कर्ष उठाकर ये रख सकते हैं कि पाकिस्तान के साथ में जो तीन ए वाला एक ए है अमेरिका, वो कहीं न कहीं उसका सहयोग क्षीण हो रहा है। जय जी की तरफ रुख करता हूँ और जय जी, चूंकि पाकिस्तान से जुड़े हुए मसाइल पर आपकी अच्छी पकड़ है, पाकिस्तान के अंदरूनी समाजी हालात क्या है, सियासी हालात क्या है, उनके बारे में भी आपकी अच्छी पकड़ है, तो आइए पहले इसी पर बात करें कि एक ये बात कही जा रही है कि अगर हिंदुस्तान अभी सीधा सीधा युद्ध करता है, लड़ाई करता है पाकिस्तान के खिलाफ, तो पाकिस्तान उस लड़ाई को झेलने की स्थिति में नहीं है और वो चरमरा कर उसका समाजी ढांचा, इकोनॉमिकल ढांचा, उसका सियासी ढांचा, ये सब टूट जाएगा। तो ये बात कितनी गहरी और सच्चाई के रूप में है?
मेरा इस पे पहले पाकिस्तान में क्या सोचते हैं इससे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि भारत में किस प्रकार के रुख हमारे पॉलिसी मेकर्स के मन में किस तरीके से पाकिस्तान की एक पिक्चर है। भारत में एक तबका है जो प्रो पाकिस्तानी है, जिनको ये लगता है कि पाकिस्तान के साथ हमारे संबंध अच्छे होने चाहिए, उनके साथ हमारा कल्चरल एक्सचेंज के नाम पे वो फिल्म स्टार्स को भी welcome करना चाहते हैं, उनके साथ व्यापार भी करना चाहते हैं और उनको लगता है कि हम अच्छे ही अच्छे बन के रहेंगे तो एक दिन वो सोसाइटी भी अच्छी हो जाएगी, पर ये उनकी बहुत बड़ी सैद्धांतिक भूल है। इसके पीछे सबसे बड़ा कारण क्या है कि कोई भी व्यवस्थित और सभ्य देश है उसकी अपनी आर्मी होती है। पाकिस्तान के साथ उल्टा है, पाकिस्तान में आर्मी के पास में एक देश है, देश के पास आर्मी नहीं है। दूसरी बात, जो वहाँ की अंदरूनी स्थितियां हैं वो ये हैं कि बलोच जो ट्राइब्स हैं वो मूल रूप से गुजर हैं, उनके साथ इतना उनका अपमान हुआ है, इतना उनका मानमर्दन हुआ है, उनकी बहन बेटी बच्चियों के साथ में इतने अत्याचार पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट ने और आर्मी ने किए हैं कि बलोच पूरी तरीके से पाकिस्तान से निकलना चाहता है। ऐसे ही जो दुनिया में कहा जाता है पठान सबसे भोली कौम है, पश्तो लोग जो हैं, पश्तो ट्राइब्स किसी भी एक दिन भी पाकिस्तान के साथ, पश्तो ट्राइब एल्डर्स या उनके वॉरलॉर्ड्स हैं, वो एक क्षण भी पाकिस्तान के साथ नहीं रहना चाहते। ऐसे ही जो दुनिया की सबसे ओल्डेस्ट सिविलाइजेशन की जो जड़ मानी जाती है सिंधु घाटी सभ्यता या सिंध, तो सिंधी स्पीकिंग जो लोग हैं वो भी पाकिस्तान के साथ नहीं रहना चाहते हैं, क्योंकि आप इसका ये समझिए कि बानवे परसेंट पाकिस्तानी आर्मी जो है वो पंजाबी है। तो वहाँ और ऐसे ही बड़े लंबे चौड़े वादे और इनविटेशंस के साथ जो उस तरफ बॉर्डर के नेता थे उस समय, मुस्लिम लीग के नेता उन्नीस सौ सैंतालीस में, वो जाकर के दूसरे स्टेट्स में, बिहार असेंबली में उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले यूपी में और अलग-अलग जगह पे घूम के उन्होंने इनवाइट किया था कि भारत में जो यहाँ मुसलमान रह रहे हैं, हम नया देश बनाने जा रहे हैं मुसलमानों का, तो आप वहाँ चले आइए। तो बहत्तर साल बाद भी उन लोगों को सम्मान नहीं मिला और उनको जूते के नीचे दबा के रखा जाता है और वो पूरी कौम तड़प रही है, उनको आज भी मुहाजिर या शरणार्थी कहा जाता है।
मेरे दादाजी भी उन्नीस सौ सैंतालीस में माइग्रेट होके आए थे सिंध से, लेकिन मुझे नहीं लगता कि मैं इस राष्ट्र में शरणार्थी हूँ। मैं अनडिवाइडेड इंडिया, अविभाजित भारत के नागरिक मेरे दादाजी थे और उन्होंने पार्टीशन के बाद में यहाँ रहना स्वीकार किया। ये हमारा ही देश है और आ, हमने अपने धर्म की रक्षा के लिए मेरे दादाजी ने शायद ये रास्ता चुना होगा। तो अंदर की वहाँ की जो सिचुएशन है वो बुरी तरह से फायरिंग, आग जल रही है अंदर। अब मुद्दा ये है कि भारत में तो भारत की मेजर ब्यूरोक्रेसी के दिमाग में एक फितूर है कि इकट्ठा पाकिस्तान और मजबूत पाकिस्तान भारत के हित में है, जो कालांतर में रोज गलत साबित होता जा रहा है। क्योंकि उनको भारत, उनको पाकिस्तान को इकट्ठा रखने के लिए उनके पास एक ही टूल है, वो है भारत के विरुद्ध नफरत का हथियार रोज चलाना। तो आप स्ट्रेंथन पाकिस्तान की बात करेंगे तो वो भारत की नफरत के साथ में ही जुड़ा हुआ है। उसके अलावा उनके पास में वो बहत्तर साल में अपनी सोशल सिक्योरिटी डिलीवर नहीं कर पाए, वो एजुकेशन सिस्टम डिलीवर नहीं कर पाए, वो हेल्थ का मैकेनिज्म डिलीवर नहीं कर पाए, वो इंफ्रास्ट्रक्चर डिलीवर नहीं कर पाए, वो इंडस्ट्रीज डिलीवर नहीं कर पाए, वो वो डेवलपमेंट डिलीवर नहीं कर पाए अपनी सोसाइटी को। तो बहत्तर साल से पिछड़ी हुई सोसाइटी को एक ही तरीके से इकट्ठा रखा जा सकता है भारत के विरुद्ध नफरत फैला के और उनके मन में कट्टरपंथी विचार डाल के। तो ये पाकिस्तान जो एक मॉडरेट पाकिस्तान होता था, मोहम्मद अली, ये क्या नाम है उनका, जियाउल हक से पहले, डिक्टेटर जिया जियाउल हक से पहले, वो पाकिस्तान अब पूरी तरह से रेडिकल हो गया। जियाउल हक से के समय पे जो फंडिंग आई इस्लामिक मुल्कों से, उससे उनके जनरल्स की बड़ी बड़ी लंबी लंबी दाढ़ियां हो गई, उनकी मूछें कट गई। जो जनरल्स एकदम यंग चैप हुआ करते थे, जो आर्मी पूरी दुनिया के अंदर अपने अनुशासन के कारण पाकिस्तान की जानी जाती थी, वो आर्मी रेडिकल हो गई। जब रेडिकल आर्मी के पास में देश है तो देश तो रेडिकल होगा ही। तो उनका रेडिकलाइजेशन से नुकसान ईरान को हो रहा है, उनके रेडिकलाइजेशन से नुकसान अफगानिस्तान को हो रहा है। और अमेरिका पे हमले की जड़ें भी पाकिस्तान में थी। ओसामा बिन लादेन को पाकिस्तान से उठाया अमेरिका ने, ये पूरी दुनिया ने देखा। तो आतंकवाद एक्सपोर्ट करने की फैक्ट्री पाकिस्तान है। और एक भारतीय होने के नाते मुझे ये लगता है कि सिंधी जो है पाकिस्तान के, उनको न्याय मिलना चाहिए, बलोच लोगों को न्याय मिलना चाहिए, पश्तो लोगों को न्याय मिलना चाहिए। और पीओके के लोग मेजरली स्पेशली नॉर्दर्न पीओके जो है, उत्तरी पीओके के शिया जो है गिलगिट और बाल्टिस्तान के, वो मुखर होके भारत में शामिल होना चाहते हैं। वो बहत्तर साल के अत्याचारों से पीड़ित कौमें हैं। नरेंद्र मोदी जी आज हमारा नेतृत्व कर रहे हैं।
बात जो आप, आप कह रहे हैं, मुझे एक बात, क्योंकि आप जब एक कौम की इंटीग्रेशन की, क्योंकि उस जब हम पाकिस्तान की बात करते हैं तो हमारे ही देश में कश्मीरी पंडित भी हैं, उनका मसला भी सीधे-सीधे जो कश्मीर का जो मसला है हम जहां सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, लेकिन एक तरफ हमारी खुद की ही जो एक तबका है उसको हम इंटीग्रेट नहीं कर पा रहे, तो वो कैसे?
देखिए जय भाई, आपने एक बड़ी ख़ास बात कही और मित्रों इस बात पर गौर किया जाना चाहिए। जय भाई ने ये कहा कि दुनिया में आज तक ये होता आया है कि मुल्क के पास में एक आर्मी हुआ करती है, लेकिन पाकिस्तान के मामले में एक अलहदा बात है और वहाँ इस बात से गुरेज किया जाता है कि मुल्क के पास में आर्मी नहीं बल्कि वहाँ एक आर्मी के पास में पूरा का पूरा समूचा मुल्क है। तो जाहिराना बात है कि जब मुल्क आर्मी की जेब में हो और उसकी गोद में हो तो वो मुल्क आर्मी के इशारों पे चलता, आर्मी मुल्क के जो सियासी जमात है उसके इशारे पे नहीं चलती। और यहाँ पर एक बात पर और गौर करना चाहेंगे जय भाई कि ये बराबर जोर दिया जाता है कि भाई 370 जो है और या 35 ए जो है उसी की वजह से हमारे इधर का जो कश्मीर का हिस्सा है वो हिंदुस्तान से जुड़ा हुआ है। अभी दो दिन पहले महबूबा मुफ्ती और जनाब फारूक अब्दुल्ला साहब ने भी यही कहा था। तो क्या ये वाकई कोई ऐसा पेंच ही है या सिर्फ एक धमकी मात्र है जो बाकी के हिंदुस्तान का हिस्सा उसको दी जा रही है उन लोगों की तरफ से?
देखिए, 370 अपने आप में एक भयावह बात है। उसका कारण क्या है कि हमारे देश को चलाने के लिए पूरी संस्थागत व्यवस्था है। जैसे हमारे यहाँ इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है, अगर आप अगर कोई अनफेयर मीन्स करते हैं अपने व्यापार में तो इनकम टैक्स आपसे पूछ सकता है, ईडी आपसे पूछ सकता है, सीबीआई जांच कर सकती है। एक पूरी संस्थानिक व्यवस्था है। एक भी संस्थानिक व्यवस्था जम्मू और कश्मीर में लागू नहीं है जब तक कि उनकी विधानसभा उस पर प्रस्ताव पारित करके इनवाइट नहीं करती है। दूसरा, वो लोग टैक्स भी नहीं देते, they are not tax payers. हम जो टैक्स देते हैं हमारे पैसे से इन पैरासाइट्स को, इन परजीवियों को पाला जा रहा है। भारत से पैसा इस ब्लैकमेलिंग के लिए लिया जाता है कि हम शांति बनाए रखेंगे, और पाकिस्तान से पैसा इस ब्लैकमेलिंग के लिए लिया जाता है कि हम इंसर्जेंसी रखेंगे, अराजकता रखेंगे और टेररिज्म की मदद करेंगे। तो अरबों खरबों रुपए की फंडिंग उन पांच जिलों के कश्मीरी सुन्नी आ, सुन्नी मुस्लिम आ, जो कि कश्मीरी स्पीकिंग है, पांच सेंट्रल घाटी के जिलों के, वो लोग इसकी जड़ में है। बाकी आप दारी क्षेत्र में चले जाएंगे, आप द्रास कारगिल उधर चले जाएंगे, लद्दाख में चले जाएंगे, जम्मू आ जाएंगे, तो यहाँ पे आपको किसी भी प्रकार की कोई इंसर्जेंसी फैलाने वाले लोग नहीं मिलेंगे। तो प्रॉब्लम सेग्रीगेटेड है, एक जगह की प्रॉब्लम है। उस जगह को आइडेंटिफाई करके 35 ए जो नेहरू जी ने जोड़ी थी वो पूर्ण रूप से असंवैधानिक रूप से जोड़ी गई थी, उसके लिए कोई संसद में सत्र नहीं लाया गया। उस 35 ए ने इस की ग्रेविटी को 500 गुना बढ़ा दिया है। तो हमारा आग्रह है भारत सरकार से कि एक असंवैधानिक धारा जो जोड़ी गई, ठीक है आप संसद का सत्र अब नहीं ला सकते, इलेक्शन है, ठीक है आपके पास में अभी इतना बहुमत नहीं है दोनों सदनों में, तो आप 370 को आउटराइटली एलिमिनेट नहीं कर सकते, हटा नहीं सकते। आप 35 ए जैसे अध्यादेश से लाई गई थी उसी अध्यादेश से हटा दीजिए। उस अध्यादेश से आप हटा देंगे तो हमारी कश्मीर की बच्चियों के साथ भी ज्यादती होती है। कश्मीर की बच्ची की अगर शादी बाहर हो जाएगी तो उसके कश्मीरियत के जितने अधिकार हैं वो समाप्त हो जाएंगे। कोई बाहर का व्यक्ति अगर कश्मीर की बच्ची से शादी करके कश्मीर में सेटल होगा तो उसको भी वहां के अधिकार नहीं मिलेंगे। कैसे कानून है? हम सड़ रहे हैं इन गंदे कानूनों को लेकर के और हम इस पे बात नहीं करना चाहते, और हम बात करते हैं तो तार्किक रूप से बात नहीं करना चाहते। तो यदि ये भी हो जाता है तो काफ़ी कुछ चीज़ें नॉर्मलाइज हो जाएंगी और हमारा और उनके बीच में काफ़ी अच्छा तालमेल हो जाएगा। आज भी बहुतायत में गुजर ये एक्नॉलेज करते हैं कश्मीर के मुस्लिम के हम गुजर हैं ओरिजिनली। और मैं ऐसे ऐसे लोगों से मिला हूँ, अशफाकुर रहमान हैं वहाँ के गुजर महासभा के अध्यक्ष, उन्होंने पुष्कर में आके भगवान देवनारायण की आरती करी है। मैं वहाँ के राजपूत मुस्लिमों से मिला हूँ जो ये मानते हैं कि उनकी कुलदेवी शीर भवानी है या उनकी कुलदेवी शारदा माता है, और आज भी उनके मन में उनके प्रति आस्था है। तो ऐसा नहीं है, हमारा खून एक है, हमारा डीएनए एक है, वो हमारे लोग हैं, उनके साथ में करीबी का हमको मौका नहीं दिया जा रहा। इन कानूनों ने उनके और हमारे बीच में बहुत बड़ी-बड़ी खाइयां खोद रखी हैं। 370 को अगर ठीक से नहीं हटा सकते और 35 से भी हटाते तो कश्मीरी पंडितों की वापसी का रास्ता भी खुलेगा, ये मेरा निश्चित रूप से मानना है। एक इसके अंदर बहुत बड़ा कन्फ्लिक्ट है और इसको धार्मिक रूप से बिल्कुल मत लीजिएगा आप सभी दर्शक लोग। एक दुनिया में एक बड़ी भारी प्रॉब्लम है, जहां पर भी ये invaders, Arab invaders, Turkish invaders आए या अफगान इन्वेंडर्स आए और उन्होंने धर्म विशेष को फोर्सफुली इम्पोज किया और वहां से जिन लोगों को वो धर्म में कन्वर्ट नहीं होना था वो लोग उस जगह को छोड़ के गए। तो धार्मिक आधार पे जो पॉपुलेशन शिफ्ट हुई किसी एक पर्टिकुलर मजहब के चलते, वो आज तक वापस लौट के वहां पे रीसेटल नहीं हुई है। विश्व में एक ही उदाहरण है, इजराइल में यहूदी लौटे हैं बस 800 वर्षों में, बाकी कोई कौम लौट के नहीं गई, क्योंकि बर्बरता का पैमाने इतने अधिक होते हैं कि जब उनको कहा जाता है कश्मीरी पंडितों को कि आपको सेफ्टी देंगे, सिक्योरिटी देंगे, please come back to Kashmir, government आपके साथ है, तो कहते हैं भाई साहब गवर्नमेंट नहीं बचा सकती जो हमारे साथ हुआ, सरकारें तो तब भी थी। तो ये विश्वास नहीं लौट रहा, मूल कारण ये है।
उसको लेकर उनमें जो एक मतलब अविश्वास था कि आप अलग से हैबिटेशन हमारा कैसे कर सकते हो, क्योंकि जब तक पूरी पॉपुलेशन के साथ इंटीग्रेशन हमारा नहीं होगा, वहाँ की जो संवैधानिक व्यवस्था है वो ये कहती है कि आप वहाँ चले भी जाएंगे तो आप सरकारी नौकरी में आप जगह नहीं पा सकते, सरकारी इंस्टीट्यूशन में उनके बच्चे पढ़ नहीं सकते। तो जब तक वो व्यवस्था कायम नहीं होगी तब तक इनका इनका इंटीग्रेशन जो है वो एक फैलेसी है, मतलब वो एक मुझे लगता है कि भ्रम है, भ्रम की स्थिति ही बनी रहेगी। तो वो क्लैरिटी जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पार्ट पर इस वक्त मुझे लगता है कि बहुत ज़रूरी है वो दी जानी कि अगर इंटीग्रेशन का सोचे कश्मीरी पंडित वहाँ जाने का सोचे, अपना घर बार छोड़ के नब्बे के दशक में किस तरह से अपने ही देश में रेफ्यूजी की जैसी ज़िंदगी जो वो लोग जी रहे हैं, पर जब तक कि वहाँ का पूरा मैकेनिज्म चेंज नहीं होगा, लेजिस्लेटिव मैकेनिज्म चेंज नहीं होगा, तब तक उनके जाने की संभावना और गुंजाइश मुझे नहीं लगता कि बन पाए।
जय जी, आपने जिक्र किया कि जी।
इस पे मैं कुछ कहना चाहूंगा भाई साहब।
देखिए, एक तो सबसे पहली आवश्यकता है वहाँ पे जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, एमएलए कॉन्स्टिट्यूएंसीज, उनका रिकॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए। जम्मू की कॉन्स्टिट्यूएंसी साढ़े तीन लाख की आबादी की है और घाटी की कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो पिचहत्तर हज़ार, नब्बे हज़ार और एक लाख की आबादी है। एक ही स्टेट के विधानसभा के चुनाव में दो पॉपुलेशन का पैरामीटर कैसे हो सकता है, नंबर वन। रही बात जो उनके बेनिफिट्स हैं कि नॉन कश्मीरीज को जॉब नहीं मिलेगी, तो कश्मीरी पंडित तो कश्मीरी हैं। और अगर आप 1990 से पहले देखेंगे तो वो इतने अच्छे और शार्प ब्रेन के लोग हैं कि थोड़ी सी पॉपुलेशन होने के बावजूद भी वो 50 परसेंट से अधिक गवर्नमेंट जॉब अपनी मेरिट पे लिया करते थे, अपने काबिलियत पे लिया करते थे। वो एक बहुत बड़ा कारण था कि जो है कि ये सारा कोटा खाली हो जाएगा, ऐसा रेडिकल्स को लगता था। तो we will enjoy only, ये सारा मजा हम ही को लेना है। और कश्मीरी पंडितों के पुनर्वास का जो विषय है उसके अंदर एक सबसे बड़ा प्रश्न एक ये भी उठता है कि कोई भी व्यक्ति को जब ये कहा जाए कि आपको हम वापस पुनर्वासित करेंगे, वापस वहां भेजेंगे, तो उसका कोई एक्स विलेज है, उसका कोई वाई विलेज है, उसके घर हैं अभी भी वहां पे, उसकी संपत्तियां हैं वहां पे। तो उनका ये कहना है कि भाई वापसी का मतलब ये थोड़ी है कि हमको कहीं पे भी जाके रहना है। वापसी का मतलब ये कि क्या हम अपने घर लौट पाएंगे, क्या हमारी घर वापसी होगी? अगर घर वापसी नहीं होगी और आप किसी भी जगह सौ एकड़ जमीन के अंदर हमारी कॉलोनी बना रहे हैं, तो हमारी सेफ्टी कॉलोनी के अंदर तो कर सकते हो, जब हम कॉलोनी से बाहर निकलेंगे तो हमारा क्या होगा जैसे पहले होता था। तो ये सारे प्रश्न हैं जो अनुत्तरित हैं और इसको समाज के साथ इंटीग्रेट करने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि पैंतीस से हटा करके एक बार एक्सेस दिया जाए नॉन कश्मीरीज हम जैसे लोगों को। और हमको क्यों लगता है Jaipur में बैठ के कि कश्मीर के अंदर मेरी एक्सेस क्यों नहीं है, हमने क्या बुरा किया, हम देश को टैक्स देते हैं, हम भारत के नागरिक हैं, हम वहाँ जाते हैं तो हमको अलग निगाहों से क्यों देखा जाता है, हम वहाँ पे रेवेन्यू दे रहे हैं। भारत के लोग अगर आज कश्मीर में जाना बंद कर दें तो कश्मीर वैसे ही भूखा मर जाएगा बिना टूरिज्म के। तो ये सब सोचने वाली बात है, वहाँ के जन आमजन को भी हमारे साथ आना चाहिए। दूसरा एक जो बड़ा पॉइंट है, स्टेट स्पॉन्सर्ड और पाकिस्तान स्पॉन्सर्ड रेडिकल एक्टिविटीज को रोकने के लिए कुछ नहीं किया जा रहा है। एक छोटे-छोटे बच्चे को आप अगर मदरसे में पढ़-, पढ़ा के और उसको रेडिकल बना दोगे और छोटे-छोटे बच्चों को आप वेपन की तरह यूज करोगे और उसको मॉडरेट सोसाइटी का हिस्सा नहीं बनने दोगे, तो जिस बच्चे को जैसे संस्कार मिले हैं उसका वैसा व्यवहार होगा और उसकी वैसे ही जीवन पद्धति होगी। तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण विषय है सोचने के लिए।
जय जी, आपने बात की कि दुनिया में अब तक एक ही ऐसा उदाहरण है इजराइल का कि वहाँ पर जिन लोगों को निकाला गया तो वापस आकर बसे भी, और ऐसा बसे हैं कि एक राष्ट्रीय गौरव का विषय उन्होंने स्थापित किया अंतर्राष्ट्रीय फलक पर।
यहाँ बात करें अगर कल रात के बाद और आज ब्रह्म मुहूर्त से पहले जो वायुसेना ने आक्रमण किया है, ये कैंपों को तबाह किया आतंकियों के, तो क्या आपको ऐसा लगता है कि ये जो एक थोड़ा सा नमूना ही कहिए, इसमें भी कहीं इजराइल वाली अटैक पॉलिसी है उसका कोई नमूना है? और क्या फिर भारत की आर्मी को, भारत की एयरफोर्स को फिर वैसे ही वही रणनीति काम में लेनी पड़ेगी जो इजराइल ने काम में ली अभी इन हालात में?
जी, यहाँ पे एक बड़ा फर्क ये है कि इजराइल के साथ में हमेशा से पूरा वेस्ट खड़ा हुआ है और इजराइल उनको इस्लामिक मुल्क में किसी के पास भी, इसराइल के आसपास के देशों के पास एटॉमिक पावर्स नहीं है। इजराइल अपनी एटॉमिक पनडुब्बियों को हमेशा राउंड द क्लॉक पूरे साल समुद्र में घुमाता रहता है और सारे मुल्कों को उसने साफ कह रखा है कि अगर आप हमारे और पैलेस्टीन के झगड़े में पड़ोगे तो हम एक मिनट भी मरने से नहीं डरते, हम उसी समय एटॉमिक मिसाइल्स लॉन्च कर देंगे आपके मुल्कों के ऊपर। यहाँ देखिए बात बराबरी की है, आप एटॉमिक पावर हैं तो पाकिस्तान भी एटॉमिक पावर है, आपकी करोड़ों की आबादी है तो उनकी भी करोड़ों की आबादी है। दूसरा, इजराइल से हम कंपेयर बिल्कुल भी इसलिए नहीं कर सकते कि हमारी भौगोलिक परिस्थितियां और उनकी भौगोलिक परिस्थितियां अलग हैं। हमारे को इंटरनेशनल ट्रीटीज के तहत पूरा कश्मीर मिला था और महाराजा हरि सिंह ने साइन करके भारत में उसका विलय किया था। पहले उन्होंने इंडिपेंडेंट या स्वतंत्र रहने का सोचा था, पर जब पाकिस्तान ने धोखा किया महाराजा हरि सिंह के साथ तो उन्होंने तुरंत भारत की मदद मांगी और भारत का विलय हुआ। हमारा एक तिहाई हिस्सा अभी उनके पास में, लगभग सैंतीस परसेंट कश्मीर और जम्मू का हिस्सा उनके पास में है। तो आज पूरी विश्व की बिरादरी ये मानती है कि जो हो रहा है इनजस्टिस हो रहा है भारत के साथ में, तो हमको उतना हिस्सा जरूर वापस लेना चाहिए, ऐसा मेरा निजी रूप से मानना है। और इजराइल की पॉलिसी या किसी की भी पॉलिसी, ये ग्राउंड रियलिटीज पे बहुत कुछ निर्भर करती है। आज की ग्राउंड रियलिटी क्या है कि पूरा भारत इंटैक्ट एकजुट होकर के सरकार के साथ खड़ा है, दबे छुपे शब्दों में या सीधे शब्दों में विपक्ष भी खड़ा है। हमको इसको भी अप्रिशिएट करना चाहिए। ठीक है, आइडियोलॉजिकल डिफरेंस हो सकते हैं, पर वो कह रहे हैं कि हाँ हम सरकार के साथ हैं, कितना भी विरोध हो ये राष्ट्र के हित का विषय है, हम इसमें साथ हैं। तो अभी इससे अच्छा समय नहीं आएगा। सारे बलोच लीडर्स खुल के बात कर रहे हैं कि आप हमें स्वतंत्रता दिला सकते हो, सारे सिंधी लीडर्स खुल के बात कर रहे हैं कि हम भारत की ओर आशा की निगाहों से देख रहे हैं। अफगानिस्तान आपको कह रहा है कि पाकिस्तान का होना अपने आप में एक बहुत बड़ा ऐतिहासिक ब्लंडर था, इसे आप ऐतिहासिक ब्लंडर को खत्म कर दो, हम हिस्टोरिकल दोस्त हैं, हम सीधे हाथ मिलाना चाहते हैं, हमारे बीच में पाकिस्तान क्या कर रहा है। यही पश्तो लोगों की पीड़ा है। तो इतनी सारी पीड़ा पाई हुई कौमें इंक्लूडिंग कश्मीरी पंडित आज आपके साथ खड़े हैं, पूरा विश्व आपके साथ खड़ा है। मुझे नहीं लगता इससे बेहतर कोई मौका होगा। और चार टुकड़ों में जो पाकिस्तान होगा तो वो पाकिस्तान नहीं रहेगा, वो सिंध हो जाएगा।
वहाँ आपके शक्तिपीठ हैं, वो लोग तैयार हैं आपको वेलकम करने के लिए। बलूचिस्तान में हिंगलाज माता मंदिर के लिए प्रोफेसर नाइला कादरी जैसे लोग और ब्रह्मक बुगती जैसे लोग कह चुके हैं कि वीज़ा ऑन अराइवल होगा अगर बलूचिस्तान आज़ाद हुआ, और हम आपकी श्राइन की सिक्योरिटी करेंगे और भारत का हर व्यक्ति हमारे लिए विशेष अतिथि के बराबर होगा। तो आपकी बड़ी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। दुनिया में एक पीस हारमोनी की जो दुनिया हम बनाना चाहते हैं उस ओर हम कदम आगे बढ़ा सकते हैं। जो एक स्टेट ने और एक आर्मी ने पूरे मुल्क को ऑक्यूपाई किया हुआ, उस ऑक्यूपेशन को खत्म करना पड़ेगा और उनके सिविलाइजेशनल जो उनकी सभ्यताएं हैं उनको हमें बचाना होगा। बड़ा भाई होने के नाते भारत को ये फर्ज निभाना चाहिए, ऐसा मुझे लगता है।
दोस्तों, असल में ये जो विषय है ना, ये विषय कोई बहुत थोड़ी सी अवधि, सीमित अवधि के बीच में पूरा नहीं हो सकता और न ही हम इसको किसी एक प्रयास में पूरा कर सकते। ये विषय इतना विस्तृत है और इतना फैला हुआ है कि ये बहुत विस्तार से चर्चा मांगता है, ये बहुत विस्तार से ध्यान मांगता है, हमारा भी, आपका भी, सबका, पूरे देश का, पूरे मुल्क का। तो इसलिए ये विषय जो है हमारी आगे की चर्चा में फिर जारी रहेगा। अगले अंक में रहिएगा हमारे साथ में, कहीं मत जाइएगा, क्योंकि ये बड़ा गंभीर विषय है और आपके ध्यान, आपके साथ और आपकी तवज्जो के बिना ये विषय अधूरा रह जाएगा।